नए वीडियो में स्वागत है अभी हम तिर्वेंद्रम बस स्टेंड पे हैं और यहां से अभी हमारी यह बस चल रही है जो हमें नागर कोड तक ले कि जाएगी और वहां से हमें चेंज करके आगे कन्या कुमारी की दूसरी बस लेनी है नागर कोड यहां से 76 किलो मिटर है और कन्या कुमर वहां से बिल्कुल पास में है तो बने रहें पूरे वीडियो में और मेरे साथ इस सफर को एंजोई करें त्रेंड बस हमारी यहां से निकल चुकी अभी बाहर निकल देए बस स्टेंड से और यह तिर्वेंद्रम का सुटी का वियू का वियू बहर का वियू उपर स्टेंड के बाहर का वियू और इस सामने तेखिए कि दो इस सामने रेलवे स्टेंड से गाड़ी घुम के बाहर रोड की तरफ आई है तो यहां भी एक बस स्टॉप रोड की साइड में भी यहां से कुछ स्वारी लेके फिर बस आगे हमारी रवाना होगी और यह आप सामने जो देख रहे हैं बड़ा सब्सक्राइब यह तिर्वेंद्रम सेंट्रल रेल्वे स्टेशन है यह इसके बाहर का पूरा व्यूँ तो बने रहे पूरे वीडियो में और मेरे साथ में इस सफर को इन्जोई करते रहें और यह बरीज से रेल्वे स्टेशन का व्यूँ बहुत सारी ट्रेने यहां खड़ी है और यहां पर यह आगे से रोड का व्यूँ आगे नागर को इस तक लेगी जाएगा और वहां से हमें कन्या कुमारी की निपर सेंज करनी है तो होफुली तीन या साड़े तीन गंटे में हम करने हमारी फॉंच आएगे बढ़े रहें पूरे वीडियो में और इस सफर का इन्जोई मेरे साथ करते रहें यह तिरिवेंद्रम अभी हम निकले हैं यहां से बस से रेलवे स्टेशन से और यह आगे का व्यूँ आप देख पा रहें और यह हमारी बस अंदर जे कुछ ही लोग है कुछ ही स्वारिया है खाली है और पिछले नो दस दिन से मैं केरला में था और बहुत ही अच्छा यह पुरा सफर रहा केरला का वीडियो के माध्यम से आपको यूटूब पे मिली रहे हैं यही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब पिर के पूरी सीरीज आप देख सकते हैं यह मेरी पूरी कोस्टल भारत की यातरा दो महिने की जो आपको यूटूब पे मिल जाएगी और जिसमें 10 दिन मैं केरला में लगाए हैं तो उसके भी आपको हर एक जगह जहां में गया हूँ, हर एक जगह जो मैंने देखी है, वो मैंने आपको दिखाने की कोशिस की है वीडियो की माध्यम से, तो आप उन वीडियो को जरूर देखे, और अपना कमेंट करके मुझे डाइड करें, जो मैं कर रहा हूँ, उसमें केंगेव, और यह दूसरी पस पास से निगली है, तो इस तरह से यह केरला का बहुत ही स्यांदार मेरा ट्रिप रहा, और अभी कन्या कुमारी और आगे का सफर जारी रखेंगे, तो दो महिने का यह पूरा कोश्टल बारत का सफर है, जो एक महिना तकरीवन मेरे को हो गया, राजस्तान से सुरू करके यहां तक, और अभी दूसरे कोश्टन, कन्या कुमारी जागर के दूसरे कोश्टन से, रामेश्वरम होते हुए, चन्नाई होते हुए, और बिजमेर पांटचेरी भी आएगा, और आगे पिर आंधर पटेस, और आगे का उड़ी सा होते हुए, क किर भेंधरम का विव आप देख पा रहे हैं, बहुत ही स्यांदार सिटी, केरला का केपिटल सिटी, बहुत अच्छा लगा, केरला आ करके, और इस ट्रिप को करकर के, जिसमें मैंने दस दिन केरला में लगाए, जो कहीं कहीं मेरा एक फेवरिट जगह है, आप भी इसको मेर के साथ नजोई करें, भी अचय है, जो के वैसे हैं, तो दौन करेंड है, और अभी हम आगे हैं, नए तिम कारिया यहां पर हम पहुंच गए हैं कि यह इसका बस स्टेंड है कि एक मिन्ट के स्टोप के बाद स्वारियन लेके वापिस नया तुन कराशी पर सबार निकल गई अभी कि तॉक गई आध mapped मावगूूूूॉ कि बतर नहीं वह तुन के स्टोप क स्टोप के स्टोप् का जु मौसम मेंगोंू ou बखका थूचे को अबर्दिन माल जी है हो गई तो कि को को क्षो का मौनौूू तो गुद ubiqu तुन को लेक通 भी के स्टोपूुं। कि यह मारा कन्या कुमारी का रस्ता इदर से अभी गाड़ी इदर से राइट में घूम जाएगी यह कन्या कुमारी का हाइवे सुन्दर नगर स्क्वायर यह सा कुछ लिखावा यहां पर और यह बहुत पुराना चर्च यहां पर दिखा है इसी रष्ते के ऊपर आbry यहां पर बहुत ही सांदर से जो है धार्मिक स्थान help काफी फुम्ले मतलब काफी पुराने लगते हैं स्टार्पं कि सेंच सकून दिश्काइबUM कि पूर कि कि सिरे में ने धेखते हैं इसी तक आध यह मैं जो धार्मिक स्थान हैं काफी फुराने और अभी हम बिलकुल पोडर के मिजदीग हैं एक तरफ तमिल नाडू और एक तरफ केरला तो केरला से भी हम तमिल नाडू मेंट्री करने ही वाले हैं यह बोडर का ही गाउं है और यह हमारी तमिल नाडू मेंट्री हो गई अभी यह तमिल नाडू का पहला गाउं बिलकुल यह बोडर के उपर ही है कर दो कर दो कि अ कि अदर भी पीला है आप देखें यह सामने ओटो पर यह यह लो कलर के आटो है पूजित तुराई पूजित तुराई इस गाउं का नाम है जहां पर अभी हम चल रहे हैं और ये एक नदी आपर इसे हमने क्रोज कि अभी उच्फ तुराई इसे साउं है ये के की डी। आते नद हैं नहीं है जब भा प्रकेरेण ईच्टेs के एक हम गगानों कि अग्यों और यह तमिल नाडूगा एक बस स्टेंड तक लाई तो यहां से शिर्फ ये ट्रोस और यह बस एक बर स्टोक किया और वापीश चल दी यह बस्टेंड से बाहर वापीश गारी निकल गई है नागर कलोई यहां से नजदी की है बने रहें पूरे वीडियो में और मेरे साथ में इस सफर को इंजोई करते रहें यह आप देखिए तमिल नादू के नजारे यह लोग टेम्पो यहां पर और यह यहां का पूरा व्यू तो यहां पर बढ़ावा और अभी हम विल्लू कोरी आगे हैं यह यहां पर मंदिर है यह देखिए एक मंदिर है यहां पर और यह यहां का व्यू विल्लू कोरी अब इस गाओं का नाम और यहां से अभी नागर कोई नजदी की है अब बने रहें पूरे वीडियो में मेरे साथ में इंजोई करते रहें आपको अब और यह बहतरे इंद्वियू यहां से नारियल की खेती नारियल की पेट और अब पीछे उसके पहाड़ और यह इंद्वियू बने वे घर बहुत ही शांदार नजारा यहां का और यह यहां का कलेक्ट्रेट ऑफिस है तकरीबन नागर कोहल पहुंच गए है अभी आगे बस इस्टेन आने वाला है और यह नागर कोहल का बस स्टेन जहां से हमें कन्या कुमारी के लिए बस बस चैंज करने पड़ेगी अगर बने रहें पूरे वीडियो में कन्या कुमारी तक जाने वाले हैं तो देखते हैं यहां से हमें कौन से बस मिलती हैं आग अग् और अभी यहां से हमें कन्या कुमारी की बस मिलेगी यह देखिए कन्या कुमारी का बोर्ड यहां पर लगा हुए तो बैठते हैं हमारी बस में और यहां से नगरगोई से कन्या कुमारी तक का जो तकरीबन 15 से 20 किलोमेटर की दूरी है इस सफर पर चलते हैं बने रहें पू यह हमारी गाड़ी है आए बैठते हैं यह हमारी से गाड़ी यह से चल पड़ी अभी कन्या कुमारी के लिए यह से चाह सकतरों से घाली कि अभा़ी है चास कॉमारी के लिए 국ण में पर रार थेंगा जाप़ी कर drawnعة से ञञे, कर दगने हो औकakah कि एफ टॉया, एठीन इड़ी एल जार एल कि प्ट कर दो कि आ्यार करते हो जह को र corona आ haftे घल कर दो कि वे लो फ़घ्स कोला का Nahe कर दो साहब कर दो लजाण 6视觉 by 2 Left लभरी सेस्जश अनल वेर सेस्ट क्याईन लजस सेल प्रफे हो सब्सक्रᴇ झाल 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 तो दोस्तो इस तरह से ये हमारा आज का सफर हमने किया जो तिर्वेंद्रम से कर्णिया कुमारी तक हम लोग पहुंचे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रख इस तरह से का सबस्पलियो में अपने जिम थे खिए एकाल आपसे मिलेंगे ये बार आपसे मिलें अपने हैं अपने प्यान प्यान U.T.